Hello and welcome to Education Therapy. दोस्तों, यहाँ पे हम विज्ञान का एक प्रश्न देखेंगे। चलिए सबसे पहले प्रश्न को ही पढ़ते हैं। यदि दो वस्तुओं के बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए तो उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल किस प्रकार बदलेगा? यानी मानते हैं, चलिए सबसे पहले तो जो इसका यूनिवर्सल लॉ है गुरुत्वाकर्षण का, उसको हम एक बार रिवाइज कर देते हैं। देखिए, गुरुत्वाकर्षण का जो सार्वभौमिक नियम नियम है वो कहता है कि दो वस्तुओं के बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यहाँ हमको दूरी से मतलब है, इसलिए हमने एक जो सार्वभौमिक नियम है कि दो वस्तुओं के बीच की जो दूरी होती है वो व्युत्क्रमानुपाती लगता है जब बल उसमें या गुरुत्वाकर्षण बल निकाला जाता है। यानी क्या होता है, ये जो फोर्स होगा ना, फोर्स मतलब गुरुत्वाकर्षण बल, is it is directly proportional, यानी जो बल गुरुत्वाकर्षण बल है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक बटे आर स्क्वायर के। यानी जो आर है वो क्या है, दोनों वस्तुओं के बीच की दूरी है। तो ये होता है हमारा सार्वभौमिक नियम है। अब देखिए जो प्रश्न कह रहा है वो क्या कह रहा है, कह रहा है दो वस्तु है, दो वस्तु के बीच की दूरी है। अभी मान लेते हैं कि इसके केंद्र से इसके केंद्र के बीच की जो दूरी है वो आर है। तो इस समय जो गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा वो हमारा ये लगेगा एक बटे आर स्क्वायर, ठीक है। अब अगली बार में कह रहा है कि अगर यही दूरी को आधा कर दिया जाए, यानी नेक्स्ट कह रहा है कि दो वस्तु हैं, इनके बीच की जो दूरी है पहली बार आर थी तो अगली बार आर बटे दो हो जाए, तो दोनों के जो गुरुत्वाकर्षण बल है दोनों स्टेज में या दोनों स्थितियों में जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो बढ़ेगा घटेगा या क्या फर्क आएगा, ठीक है। चलिए तो इसको हल करते हैं, आगे चलते हैं, यहाँ पे इसको हल करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम दो पिंड में जब दूरी थी आर, तो हो गया हमारा एक बटे आर स्क्वायर, ये हम मान लेते हैं कि हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, ठीक। दूसरा इक्वेशन क्या होगा, जब दूरी यानी आर बराबर हो जाएगा आर बाई टू, तब क्या होगा, एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा एक बटे आर बटे दो का स्क्वायर। तो इसको हल करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, इसको जब हम हल करेंगे तो हमारा हो जाएगा एक बटे आर स्क्वायर बटे चार, और ये चार ऊपर चला जाएगा तो हमारा हो जाएगा चार बटे आर स्क्वायर. तो ये आ गया हमारा एफ इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जब जो दूरी है वो आधी कर दी गई है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इक्वेशन दो, यानी यहाँ पे जो हमको मिला F is directly proportional to four by R square, ये हमारा दूसरा इक्वेशन हो गया। दोनों में संबंध अगर देख लें तो हम क्या करेंगे, मान लेते हैं कि ये एफ था, ये एफ डैश है, तो अगर एफ बटे एफ डैश करेंगे हम, सॉरी एफ डैश बटे एफ करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, एफ डैश है हमारा four but four by R square, और एफ डैश से जब भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आर स्क्वायर बटे एक। तो यहाँ से क्या होगा, are square are square cut जाएगा और बचेगा क्या हमारा फोर, यानी जो संबंध हो जाएगा दोनों में ये हो जाएगा एफ डैश बटे एफ बराबर आएगा हमारा फोर के। यानी हम कह सकते हैं कि जब दूरी आधी कर दी जाएगी तो जो गुरुत्वाकर्षण बल होगा वो चार गुना हो जाएगा, ठीक है। जब दूरी को आधा कर दिया जाएगा, दोनों वस्तुओं के बीच की दूरी को आधा कर दिया जाएगा, तो जो गुरुत्वाकर्षण बल होगा वो चार गुना हो जाएगा। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।